Hello students, students today we will discuss about what makes India a federal country. India जो है, हमने बात की कि हाँ इंडिया एक फेडरल कंट्री है, हम ये कहते भी हैं कि हाँ एक इंडिया एक फेडरल कंट्री है। तो इंडिया जो है वो फेडरल कंट्री, उसे क्या उसे फेडरल कंट्री बनाता है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इंडिया को क्या फेडरल कंट्री बनाता है, कौन से ऐसे जो फीचर्स हैं जो इंडिया को फेडरल कंट्री बना रहे हैं, उनके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम अपन इंडिया का जो है पास्ट पीरियड देखते हैं। जब हमें आज़ादी मिली उस time we suffered a bloody partition. बहुत सारे लोगों की जानें गई, रिलीजियस हार्मनी डिस्टर्ब हुई, दंगे हुए। ये सारी प्रॉब्लम्स जो है हम जब इंडिया को आज़ादी मिली और पार्टीशन जब हुआ उस टाइम फेस करनी पड़ी। इसके साथ ही और भी बहुत सारी चीज़ें चल रही थी, अलग अलग स्टेट्स डिमांड कर रहे थे कि हमें इंडिपेंडेंट नेशन बना दो, प्रिंसली स्टेट्स को जोड़ जोड़ना, या हमें बहुत से जो प्रॉब्लम्स थे वो फेस करने पड़ रहे थे। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स जब वो कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे थे उस समय वो इन सब चीज़ों को ऑब्जर्व कर पा रहे थे। उस समय बहुत सारे चैलेंजेस थे और बहुत हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स हैं उनका सिर्फ एक ही मोटिव था कि देश को मजबूत बनाना है। इस टाइम जैसे हमारी कंट्री की सिचुएशंस है, हमारी कंट्री की सिचुएशन जो हम देखते हैं इस टाइम काफ़ी बेहतर है, बट उस टाइम ऐसा नहीं था। हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे उन्हें बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो है उस टाइम फेस करनी पड़ी थी। क्यों? क्योंकि उस टाइम पार्टीशन हुआ था और पार्टीशन कोई नॉर्मल पार्टीशन नहीं था। उस पार्टीशन के टाइम काफ़ी सारे रिलीजियस हार्मनी जो है वो डिस्टर्ब हुई, लोगों की जानें गई। तो उस टाइम उनका यही एक मोटिव था कि कैसे वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को के कॉन्स्टिट्यूशन के ज़रिए हमारे देश को मजबूत जो है वो बनाए। उस समय हमारे इंडिया को यूनियन ऑफ स्टेट्स घोषित किया गया, मतलब राज्यों का संघ। हमारे इंडिया में डिफरेंट स्टेट्स हैं जो अपनी अलग अलग खासियत रखती हैं। कहीं कोई लैंग्वेज बोलने वाले लोग रहते हैं, कहीं पे किसी ट्रेडिशन के लोग रहते हैं, डिफरेंट पीपल यहाँ पे रहते हैं, बट वो यूनाइटेड हैं क्योंकि इंडिया जो है वो यूनियन ऑफ स्टेट्स है। उसके बाद हमने लास्ट लेक्चर में हमने सेवन की फीचर्स पढ़े कि जिससे हमें पता चलता है कि कोई कंट्री फेडरल कंट्री है। हमने ये सेवन फीचर्स को पॉइंट आउट करके उनको अपने इंडिया में रखकर देखेंगे कि क्या वो सभी सेवन फीचर्स हमारे इंडिया में एप्लीकेबल हो रहे हैं, और अगर हैं तो इसका मतलब हमारी इंडिया एक फेडरल कंट्री है। इसके अलावा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो सेवेंथ शेड्यूल है उसमें थ्री डिफरेंट लिस्ट दी हुई है, जिनसे ये, जिनसे भी ये पता चलता है कि हमारी इंडिया एक फेडरल कंट्री है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेवन की फीचर्स की। सेवन की फीचर्स से हम रिलेट करेंगे अपनी इंडिया को। फर्स्ट फीचर हमने पढ़ा था कि फेडरलिज्म में गवर्नमेंट जो है वो दो या दो से ज्यादा लेवल्स या टियर्स की होती है या होनी चाहिए। तो हमारे इंडिया में ये चीज है। एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट है जो पूरे नेशन के लिए वर्क करती है, जिसे यूनियन गवर्नमेंट भी कहा जाता है। जो नेशनल पॉलिसीज हैं, टैक्सेस हैं, फॉरेन अफेयर्स हैं, वो सब पर काम जो है हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। और दूसरी तरफ स्टेट्स में स्टेट लेवल की गवर्नमेंट है। और इसके अलावा इंडिया में ज्यादा डाइवर्सिटी होने की वजह से यहाँ पे एक थर्ड लेवल ऑफ गवर्नमेंट को लाया गया है, जो है लोकल गवर्नमेंट। यानी कि हमारे जो पंचायत्स होती हैं, म्युनिसिपैलिटीज होती हैं, तो हमारी इंडिया में थ्री टायर ऑफ गवर्नमेंट है, जो है central government, state government and local government. Local government में हमारे पंचायत्स आ गई, म्युनिसिपैलिटीज आ गई। थ्री टीयर्स ऑफ गवर्नमेंट है हमारी इंडिया में, सेंट्रल गवर्नमेंट जिसे यूनियन गवर्नमेंट कहते हैं, स्टेट गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट। अब जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट पूरी कंट्री के लिए, पूरी कंट्री के लिए ये गवर्नमेंट होती है। इसमें प्राइम मिनिस्टर जो है वो हेड करते हैं। इसका जो ऑफिशियल हेड होता है वो प्रेसिडेंट होते हैं। इसमें पार्लियामेंट होती है जिसमें लोकसभा और राज्यसभा टू हाउसेस जो हैं वो होते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो डिफेंस, करेंसी, इन सबसे रिलेटेड जो ये जो इश्यूज हैं इन्हें कौन गवर्न करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट। उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट जो है, स्टेट की एक अलग गवर्नमेंट होती है जिसके ऑफिशियल हेड जो है वो कौन होते हैं? गवर्नर। गवर्नर प्रेसिडेंट की तरह ही ऑफिशियल हेड होते हैं, जबकि पावर्स जो है एक्सरसाइज की जाती है पीपल द्वारा इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर्स के पास। चीफ मिनिस्टर स्टेट को रन करता है। State government, agriculture, police etcetera जो भी uh, बाकी इश्यूज हैं ये स्टेट गवर्नमेंट के पास जो है, स्टेट गवर्नमेंट इन, इन्हें गवर्न करती है। जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में पार्लियामेंट होती है, लोकसभा राज्यसभा टू हाउसेस होते हैं उसमें, वैसे ही स्टेट गवर्नमेंट में स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली होती है जिसमें विधानसभा और विधान परिषद जो है ये टू हाउसेस रहते हैं।
उसके बाद आ गई लोकल गवर्नमेंट। लोकल गवर्नमेंट में जैसे हमने बात किया कि पंचायत या म्युनिसिपैलिटीज जो है वो होती है। लोकल गवर्नमेंट में जो अर्बन एरियाज हैं या जो सिटीज है वहाँ पे म्युनिसिपल कॉरपोरेशंस होती हैं, टाउन्स में म्युनिसिपैलिटीज होती है, रूरल एरियाज में पंचायती राज सिस्टम जो है वो होता है। अब जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में हेड जो है वो कौन है? प्राइम मिनिस्टर। स्टेट गवर्नमेंट में आगे हमारे चीफ मिनिस्टर, वैसे ही म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में हेड मेयर होते हैं, पंचायती राज सिस्टम में हेड सरपंच होते हैं और म्युनिसिपैलिटीज जो कि टाउन्स में होती हैं वहां पे हेड चेयरपर्सन होते हैं। जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में ऑफिशियल हेड जो है वो प्रेसिडेंट है, स्टेट गवर्नमेंट में गवर्नर है, वैसे ही लोकल एरियाज में भी कुछ ऑफिशियल्स हेड्स जो हैं वो होते हैं। जैसे सिटीज को जो रन करते हैं वो होते हैं कलेक्टर, आईपीएस जो है वो लॉ एंड ऑर्डर जो है वो मेंटेन करते हैं, डीएम डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट जो है वो जुडिशियल सिस्टम को रन करते हैं। तो पंचायत सिस्टम जो है इसमें भी अलग अलग जो सब डिविजन्स है, जैसे फर्स्ट आ गया ग्राम सभा, सबसे लोएस्ट लेवल पे आती है या ग्राम पंचायत जिसे कहते हैं, ब्लॉक लेवल, उसके बाद सेकंड आ गया ब्लॉक लेवल या पंचायत समिति से कहते हैं, और नेक्स्ट जिला परिषद। तो ये आगे पंचायत के अंडर, पंचायत जो है वो लोकल गवर्नमेंट के अंडर आ जाती है, लोकल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के अंडर और central state government central government के अंडर। तो इस तरह से जो पावर्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। तो ये थ्री टियर ऑफ सिस्टम जो है ये हमारी इंडिया में है। इंडिया में थ्री टीयर्स ऑफ गवर्नमेंट जो है वो यहाँ पे इंडिया में है। इधर थर्ड टियर ऑफ सिस्टम इसलिए बनाया गया था क्योंकि इंडिया जो है काफ़ी डाइवर्स कंट्री है और काफ़ी डाइवर्स कंट्री होने के कारण यहाँ पे थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट जिसे लोकल गवर्नमेंट कहा गया है वो यहाँ पे बनाया गया था। तो ये फर्स्ट की फीचर था कि फेडरल कंट्री में जो है गवर्नमेंट जो है वो टू टीयर्स और थ्री टीयर्स की होनी चाहिए। तो इंडिया में थ्री टीयर्स ऑफ गवर्नमेंट जो है वो है। तो यहाँ पे जो फर्स्ट की फीचर आ गया ये हमारी इंडिया में प्रेजेंट है। सेकंड पॉइंट जो हमने देखा था कि जो गवर्नमेंट की डिफरेंट लेवल्स हैं उनका जुरिस्डिक्शन बिल्कुल अलग अलग है, यानी कि उनका जो काम करने का एरिया है वो बिल्कुल स्पेसिफिक है, दोनों एक दूसरे के काम में इंटरफेयर नहीं करेंगे। हमारे इंडिया में भी ऐसा ही है, सेंट्रल गवर्नमेंट नेशनल लेवल पे वर्क करती है और स्टेट गवर्नमेंट अपनी स्टेट डेवलपमेंट के लिए वर्क करती है।
थर्ड की फीचर था कि अगर कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी चेंजेस करने हैं तो वो गवर्नमेंट का अकेला लेवल नहीं कर सकता है। मतलब अगर कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी चेंज लाना है तो जैसे सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट है वही उसको चेंज नहीं कर सकती है, उसमें जो डिफरेंट लेवल ऑफ गवर्नमेंट्स हैं या डिफरेंट टीयर्स ऑफ गवर्नमेंट है उन सब की जो है रजामंदी होनी चाहिए। तो इंडिया में भी ऐसा ही है, इंडिया में भी ये चीज़ एप्लीकेबल है। अगर कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी चेंजेस करना है तो गवर्नमेंट का अकेला लेवल चेंज नहीं कर सकता। इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि पार्लियामेंट के दोनों जो हाउसेज हैं, लोकसभा एंड राज्यसभा, दोनों के टू थर्ड वोटिंग्स, दोनों में से अलग अलग टू थर्ड वोटिंग्स जो हैं उससे उस बिल के को जो है पास करवाया जाए। उसके अलावा स्टेट्स से भी परमिशन ली जाए, उसके बाद ही कॉन्स्टिट्यूशन में कोई चेंज जो है वो कर सकते हैं। फोर्थ फीचर ये था, जो तीनों टियर्स और लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट है, कॉन्स्टिट्यूशन में ये बताया गया है कि उनकी एग्जिस्टेंस हमेशा रहेगी। जो अलग अलग डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट है या डिफरेंट टियर्स ऑफ गवर्नमेंट है, उसमें स्पेसिफाई कर दिया गया है कि स्टेट गवर्नमेंट और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है या जो लोकल गवर्नमेंट्स है, कौन सी गवर्नमेंट जो है वो कितनी पावरफुल होगी, किस गवर्नमेंट के पास कौन सी पावर्स होंगी, ये सब कॉन्स्टिट्यूशन में बताया होना चाहिए। तो वैसे ही इंडिया में भी, इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में भी ये क्लियरली बताया गया है कि स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट अलग अलग होगी और इनका एग्जिस्टेंस हमेशा रहेगा, क्योंकि हमारा इंडिया यूनियन ऑफ स्टेट्स है, राज्यों का संघ है, जहां पे राज्य सरकारों का होना बहुत ज्यादा लाजमी है। साथ ही इनकी पावर्स कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास क्या पावर्स होंगी और स्टेट गवर्नमेंट के पास कौन सी पावर्स होंगी, ये भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में स्पेसिफाई किया गया है। फिफ्थ की फीचर में हमने ये देखा था कि जो कोर्ट्स होते हैं वो गवर्नमेंट के डिफरेंट लेवल्स को डिफाइन कर सकते हैं और अगर गवर्नमेंट के डिफरेंट लेवल्स के बीच कोई डिस्प्यूट होता है तो उसे भी वो सॉर्ट आउट करते हैं। हमारी इंडिया में भी ऐसा है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट या फिर एक स्टेट गवर्नमेंट का दूसरी स्टेट गवर्नमेंट से डिस्प्यूट हो जाता है उनके आपस में, तो सुप्रीम कोर्ट ही उस, उसको सॉर्ट आउट जो है वो करता है। सिक्स्थ की फीचर हमने पढ़ा था, जो सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू है डिफरेंट लेवल ऑफ गवर्नमेंट के, वो क्लियरली स्पेसिफाई है कि कहाँ से टैक्सेस आएंगे, कितने परसेंट टैक्सेस आएंगे, कौन कौन से टैक्सेस आएंगे, ये सब चीजें जो है ये क्लियरली स्पेसिफाई होनी चाहिए।
तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ये क्लियरली स्पेसिफाई है कि किसको कितना टैक्स देना है, कौन कौन सी गवर्नमेंट कौन कौन सा टैक्स लेगी, कौन सी गवर्नमेंट का सोर्स ऑफ रेवेन्यू जो है वो क्या होगा। की फीचर देखा था हमने, mutual trust and all they live together. ये दो जो आइडियल एस्पेक्ट्स हैं, ये दोनों एस्पेक्ट्स फेडरलिज्म के लिए बहुत ज़रूरी हैं। दोनों ही एस्पेक्ट्स इंडिया में है। हमारा इंडिया इतना ज़्यादा डाइवर्स है, अगर स्टेट गवर्नमेंट्स और सेंट्रल गवर्नमेंट आपस में म्यूचुअल ट्रस्ट के साथ काम नहीं करेंगे तो काम करना पॉसिबल ही नहीं है। सारी स्टेट्स अलग अलग बन जाएंगी और इंडिया की यूनिटी खत्म हो जाएगी। बट इंडिया में आपस में जो म्यूचुअल ट्रस्ट है वो है, इसलिए यहाँ पे अच्छे से वर्क जो है वो हो रहा है और इंडिया एक यूनाइटेड कंट्री है। इंडिया ने क्या किया है, अपनी स्टेट्स को सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो है सेंट्रल गवर्नमेंट को भी पावर्स दी है, स्टेट गवर्नमेंट्स को भी पावर्स दी है और लोकल गवर्नमेंट्स के पास भी पावर्स हैं। सबका जो जुरिस्डिक्शन है पावर का, वो जो दायरा है वो बटा हुआ है, कोई भी इंटरफेयर जो है एक दूसरे के एरिया में नहीं कर सकता है। तो क्या हुआ, हमारा जो यूनियन है, जो इंडिया है, उसने सभी को एक साथ अकोमोडेट कर रखा है। और ये जो सेवन फीचर्स हैं फेडरलिज्म के, इंडिया में ये अप्लाई होते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि इंडिया एक फेडरल कंट्री है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट फीचर था कि फेडरलिज्म का कि यहाँ पे टू और टू से ज्यादा लेवल्स और टीयर्स ऑफ गवर्नमेंट होनी चाहिए। तो हमारी इंडिया में थ्री टीयर्स ऑफ गवर्नमेंट है, जिसे हमने देख पढ़ा, यूनियन जिसे हम सेंट्रल गवर्नमेंट भी कहते हैं, state government and local government. जैसे कि हम मैंने आपको बताया कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो सेवेंथ शेड्यूल है उसमें थ्री डिफरेंट लिस्ट दी हुई है, जिनसे हमें ये पता चलता है कि हमारी इंडिया फेडरल कंट्री है। तो वो क्या है वो हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे।